नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सरोज शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. अभी अभी बड़ी खबर हमारे पास आई है, Rewari में मिला व्यक्ति का शव, अभी तक शिना शिनाख्त नहीं हो पाई। देखिए, Rewari से अभी अभी बड़ी खबर आई कि गांव सुठानी के अंदर जोहड़ में तैरता हुआ एक व्यक्ति का शव मिला है, जिसकी सूचना पुलिस को दी गई थी गांव वालों द्वारा। खबर यह है कि मंगलवार दोपहर, मतलब आज के दिन दोपहर के समय गांव के लोगों ने देखा कि जोहड़ में एक शव तैर रहा है। इसके बाद सूचना पुलिस को दी। सुठानी गांव के अंदर की ये घटना है जो मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अंदर देखिए पुलिस आई, पुलिस ने गांव वालों की हेल्प से जोहड़ में से उस व्यक्ति का शव निकाला। इसके बाद देखा तो लगभग उसकी उम्र 24 साल बताई जा रही है। इसके बाद ये भी बताया जा रहा है कि अभी तक उस व्यक्ति की शिनाख्त नहीं हो पाई है। कसोला थाना पुलिस वहाँ पर मौके पर पहुँची और जो बावल के शव गृह वहाँ पर उस व्यक्ति का शव रखवा दिया है। सभी पुलिस स्टेशन के अंदर उसकी फ़ोटो, मतलब जो भी है उनके पास डिटेल पुलिस के पास और फोटो वगैरह वो सभी थानों के अंदर भिजवा दी, ताकि जल्द से जल्द उस व्यक्ति का पता चले कि कौन वो व्यक्ति है। और आगे की सूचना आप देखिए पुलिस देखी कि कैसे क्या पूरी घटना का मतलब आप सभी को पता है कि पूरी घटना कैसे हुई, कौन है ये व्यक्ति, कैसे मरा, मतलब सब कुछ पुलिस जांच में जुट गई है। अब देखते हैं कि क्या कार्रवाई होती है। दूसरी खबर देखिए, आपको मैंने बता देता हूँ कि आज Rewari के अंदर एक जो व्यक्ति था, जो कि मैं कह सकता हूँ बिजनेसमैन था, स्क्रैप का काम करता था, उसको आज लूट लिया गया। वो अपने ड्राइवर के साथ दिल्ली रोड पर जा रहा था, तभी फिदेड़ी गांव के पास दो व्यक्ति बदमाश आए और उसके चाकू मारा और उसके जो जेब में रुपए थे, लग काफ़ी रुपए थे, वो लेके वहाँ से फरार हो गए। व्यक्ति ने पुलिस में शिकायत में दर्ज में बताया कि उसको अपने ड्राइवर पर शक है। और देखिए पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की और तब की तब पता चल गया कुछ ही घंटों बाद कि उसका ड्राइवर की मिली भगत से ये जो पूरी घटना को अंजाम दिया गया है। पुलिस ने ड्राइवर को भी हम कह सकते हैं अरेस्ट कर लिया और जो भी दोनों व्यक्ति थे उनको भी अरेस्ट कर लिया है। अब आगे देखते हैं क्या कार्रवाई होती है। और ये जो आप देख सकते हैं लाश इस व्यक्ति का शव यहाँ पर मिला है। देखते हैं पुलिस क्या कार्रवाई करती है। Rewari की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको सुबह आठ बजे और रात को आठ बजे Rewari की बड़ी खबरें मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद।